नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों, Aadhar Center के लिए एक यहां पर Registration करने के लिए एक लिंक जारी किया गया है। उस लिंक के माध्यम से अगर आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपको यहां पर Aadhar Center मिल सकता है। मैं यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा कि हाँ यहाँ पर Registration हो रहा है या कि नहीं, और कौन सा वो लिंक है जिसके माध्यम से आपको Registration करना है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर दोस्तों आप, आपको एक दो यहाँ पर सेंटर का भी लिस्ट दिखलाऊंगा जिसमें कि वो अभी तक अप्रूव हुआ है या फिर नहीं। अगर अप्रूव हुआ है तो यहाँ पर क्या लिख रहा है, अगर नहीं अप्रूव हुआ है तो किस वजह से नहीं अप्रूव हुआ है, ये सब सारी जानकारी दोस्तों इस लिंक के माध्यम से बताई जा रही है। तो इस लिंक के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले वो लिंक बता देता हूँ जिसके माध्यम से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, वो कौन सा लिंक है और उसके साथ साथ हमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट होना चाहिए। दोस्तों, आपको मालूम होगा कि Aadhar Center registration करने के लिए आपके पास सुपरवाइजर या फिर ऑपरेटर का आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर सुपरवाइजर का एक कॉन्सेंट फॉर्म आता है। उस कॉन्सेंट फॉर्म को यहाँ पर प्रिंट आउट करके फॉर्म को फिलअप करके स्कैन करके अपलोड करना है। दूसरा यहाँ पर दोस्तों आपको नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है। यहाँ पर ये सब सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का लिंक भी हम आपको बताएंगे कहाँ से ये सब सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा। ये सर्टिफिकेट को भी यहाँ पर आपको डाउनलोड करके प्रिंट आउट करके उसके बाद दोस्तों इसमें सारा फॉर्म फिल करके आपको इसमें अपलोड करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एनओसी ऑफ गवर्नमेंट करके भी एक फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट को भी आपको यहाँ पर प्रिंट आउट करना है और इसको भी ये अपलोड करना है। एक यहाँ पर और फॉर्मेट है कंसेंट आधार सुपरवाइजर फॉर्म, इस फॉर्म को भी यहाँ पर डाउनलोड करना है, प्रिंट आउट करना है, इस फॉर्म को यहाँ पर अपलोड करना है। साथ में यहाँ पर आपको आधार पैन यहाँ पर मस्ट है, ये सब लगना जरूरी है। चलिए दोस्तों हम लिंक के बारे में जान लेते हैं कि कौन सा लिंक है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया रहेगा, लिंक के माध्यम से आपको यहाँ पर आ जाना है। इसी वेबसाइट के माध्यम से यहाँ पर आपको Aadhar Center registration होने वाला है। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम इस सेंटर के लिए Registration करके आपको दिखाने वाले हैं कि यहाँ पर Registration हो रहा है या फिर नहीं। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी और ये कैप्चा को फिल करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों इससे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पर अभी तक Aadhar Center में किन किन लोगों को Aadhar Center मिला है और कितने लोगों का यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर click here to view Aadhar center application dashboard पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर से पूरा डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट मिल जाएगा, इसमें से कोई सा भी एक डिस्ट्रिक्ट को ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं उनका नाम, उनका आईडी, डिस्ट्रिक्ट का नाम, ये सब आपको पूरा एड्रेस शो कर रहा है। इधर आइएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका स्टेटस है रिजेक्ट। क्यों रिजेक्ट हुआ है? इनका डॉक्यूमेंट नॉट कंप्लीट है। इनका दोस्तों यहाँ पर पेंडिंग है डिस्ट्रिक्ट में, इनका अप्रूव्ड हो चुका है, यानी इनका आईडी मिल चुका है, इनका अप्रूव्ड हो गया है।
इसी तरह से आप भी यहाँ पर Registration कीजिएगा तो अगर आपका पेंडिंग होता है तो यहाँ पर पेंडिंग में दिखलाएगा, अगर रिजेक्ट रहेगा तो क्यों रिजेक्ट हुआ है ये आपको यहाँ पर बताएगा, अगर अप्रूव रहेगा तो आपको यहाँ पर अप्रूव्ड शो कर जाएगा। चलिए ऑनलाइन करने के बारे में पूरी प्रक्रिया हम समझा देते हैं कि कैसे कैसे आपको करना है। यहाँ पर चलिए हम होम पेज पर आ जाते हैं। सबसे पहले नंबर अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और कैप्चा फिल करके सबमिट करते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपके रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओटीपी आया होगा। अगर दोस्तों आपके नंबर पर ओटीपी नहीं आया होगा तो आपके मेल आईडी पर जो ओटीपी ज़रूर आया होगा, मेल आईडी का ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना है, वेरीफाई पर क्लिक कर लेना है। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। अब यहाँ पर Aadhar Center रिक्वेस्ट वाले पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपका Aadhar Center के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट के लिए आ जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर चेकलिस्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको तीन से चार स्टेप में यहाँ पर फॉर्म को फिल करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले बोला जा रहा है कि N S N S E I T यानी जो सुपरवाइज़र का सर्टिफिकेट होता है वो है या फिर नहीं, मेरे पास है। उसके बाद आधार कार्ड का यहाँ पर आपको ई कॉपी होना चाहिए। उसके बाद नॉन ऑब्जेक्शन यहाँ पर सर्टिफिकेट, ये सब यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट दिया गया है। इस फॉर्मेट को डाउनलोड करके भी आप यहाँ पर अपना ये सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। ये सब सारा कुछ है, मैं चेकआउट कर लेता हूँ। चेकआउट करने के बाद अगर आपके पास ये सब नहीं है तो नीचे से आप यहाँ पर इसका सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसको फॉर्म को फिलअप करना है और आपको यहाँ पर सिग्नेचर करा लेना है। यहाँ पर दोस्तों मेरा पास सब चीज़ है, मैं यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर सुपरवाइजर के लिए यहाँ पर दोस्तों पूरा फॉर्म को फिल करना है। पूरा फॉर्म फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, उसके बाद प्रिंट आउट कर लेना है। यहाँ से आपका Registration कंप्लीट हो जाएगा। तो वही दोस्तों आपको यहाँ पर डैशबोर्ड शो कर डैशबोर्ड में शो करने लगेगा, प्लस आपको स्टेटस भी शो करने लगेगा। कौन कौन लोग इस स्टेट के यहाँ पर दोस्तों इसके लिए Registration करना चाहते हैं वो आप हमें कमेंट करके बताइए। मैं यहाँ पर दोस्तों मेरे पास यहाँ पर सारा प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं है तो मैं यहाँ पर Registration नहीं कर पाऊँगा। और एक चीज़ दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि यह जो लिंक दिया गया है ये स्पेशली फॉर एमपी के लोगों के लिए यहाँ पर दिया गया है। जो लोग एमपी के हैं वो लोग यहाँ पर दोस्तों आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो भी डिस्ट्रिक्ट आएगा वो एमपी के एमपी का ही डिस्ट्रिक्ट आएगा। और स्टार्टिंग में आप देख सकते हैं ये वेबसाइट जो भी है ये एमपी का ही वेबसाइट है। तो अगर आप एमपी से बिलोंग करते हैं तो आप इसके द्वारा Aadhar Center के लिए Registration कर सकते हैं। यही थी छोटी सी अपडेट आपको इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ।